दूर्वा को लेना है आपको, और साथ में आपको लेना है पीले फूल, जो आपको गणेश जी को दूर्वा चढ़ानी है, पीले फूल अर्पित करने हैं, और इन सारी सामग्रियों की पोटली आपको बनानी है जो गणेश जी को छुआ के वहीं रख दीजिएगा, जो आपको वहीं पर फिर किसी पंडित को देनी है। और एक दूसरी पोटली आपको काले कपड़े में बनानी है। नया काला कपड़ा लेंगे, काले कपड़े में आप एक पोटली बनाएंगे जिसमें आप सवा सौ ग्राम काले तिल और सवा सौ ग्राम काली उड़द होती है ना, साबुत वाली, साबुत उड़द लेंगे और उसकी पोटली बनाकर आप भैरव मंदिर को छुआ के और वहां पर आप पंडित जी को दे देंगे वो दोनों चीजें वहां, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि आपको मंदिर लेकिन ऐसे जाइएगा जहां रोज पूजा होती हो, ऐसा नहीं हो वीरान पड़ा है मंदिर जहां लोग जाते ही नहीं, ऐसा नहीं, मंदिर ऐसा होना चाहिए जहां रोज पूजा होती हो, ठीक है। वहां पर आप जाके अपनी हेल्थ की प्रार्थना करिए कि आपकी हेल्थ अच्छी हो जाए, और फिर आपको वापस आ जाना है। वो दाल की पोटली भी आपको वहीं छोड़ देनी है, बेशक वो पंडित जी ले लें या कोई भी ले ले, और अगर कोई है वहां लेने वाला तो आप दे दो उसको, ठीक है। बाहर भिखारी बैठे होते हैं, आप किसी को दे दो, लेकिन भैरव जी को स्पर्श करानी है काले कपड़े वाली, हरे वाली गणेश जी को करानी है। फिर आपको क्या करना है कि आपको आठ बार लगातार मंदिर जाना है। आपको आठ बार लगातार जिस मंदिर में आप गए थे वहां जाना है, भैरव बाबा के दर्शन करने हैं, अपनी समस्या, आपके हेल्थ की जो भी प्रॉब्लम है उसको दूर करने की प्रार्थना करनी है। आप देखेंगे कि आपका, लेकिन इस क्रम को तोड़िएगा मत, लोग क्रम तोड़ देते हैं, बाद में कहते हैं रेमेडीज से लाभ नहीं मिला, ठीक है। आप ऐसा करिए, आप देखोगे कि आपको जरूर एक आपको मतलब इससे रिलीफ मिलेगा। और बाद में आप लोगों को एक स्नान बताऊंगी एंड में, वो सब लोगों के लिए है, हर तरह के दोष के लिए, हर तरह के रोग के लिए, सर्व कार्य सिद्धि के लिए, सारे ग्रहों के अनिष्ट को दूर करने के लिए, वो एंड में बताऊंगी। तो आप लोग एंड तक रुकिएगा, तो आप लोगों को एक स्नान भी बताऊंगी, बेटा सुन के जाइएगा, ओके। तो ऑल the best है बेटा, ठीक कर लो खुद को। और आप अपनी मम्मी को या घर में जो भी आपके हैं बोलिएगा कि पुरानी झाड़ू जो है उनको फेंक दे, जो झाड़ू इतनी इतनी सी हो गई है उनको उठा के बाहर फेंक दो, ठीक है। चलो ऑल the best बेटा।
राइट गुरु। सो आज आपको एक बहुत ही प्राचीन रेमेडी दिया गया एंड इस प्रोसेस को आप जरूर फॉलो करें, रेमेडी करें, साथ ही साथ हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर आपके फीडबैक जरूर शेयर करें। जी गुरु मैम।
तो एक बार ऐसा है ना कि बच्चों को कोर्स कंटेंट भी शेयर कर दो, वो इसलिए कि उनको पता लग जाए कि वो लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं, है ना।
जी जी गुरु जी जी गुरु मैं सर जैसे कोर्स कंटेंट एंड कोर्स के बारे में बता देते हैं एंड उसके बाद फिर कंटिन्यू कर लेते हैं।
हाँ। हाँ, फिर कंटिन्यू करते हैं।
Right, so here I am sharing the course content जो हमारा बहुत ही स्पेशल वर्कशॉप आने वाला है, समस्या एंड समाधान। जी गुरुमा।
देखिए, आप लोगों को ये सब चीजों के समाधान मिलने वाले हैं। आपको रिलेशनशिप इश्यूज, मनी इश्यूज, भाग के रिलेटेड, लव मैरिज या लव से रिलेटेड, नजर दोष, जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहे होते हैं, या डिवोर्स की प्रॉब्लम है किसी की, या लिटिगेशन इश्यूज चल रहे हैं, या किसी को ब्लैक मैजिक की प्रॉब्लम लग रही है, या पार्टनरशिप इश्यू है, या प्रॉपर्टी इश्यू है, या कोर्ट केस चल रहे हैं, एडिक्शन है किसी भी चीज का, या बच्चों की बोलने में या बच्चों के एजुकेशन का कोई इश्यू है, या आप विदेश जाना चाहते हैं, आपके वीजा नहीं लग रहे, आपको लोन नहीं मिल रहा, लोन की ईएमआई नहीं भर पा रहे, तो आप इस टाइप की, आप ये देखिए पूरी लिस्ट है, इन सब चीजों की आपको बहुत डिटेल REMEDIES मिलेंगी, जिनमें आपको मंत्रास की REMEDIES भी मिलेंगी, यंत्रास की मिलेंगी, स्विच वर्ड्स मिलेंगे, स्विच कोड्स मिलेंगे, आपको crystals, आपको जेम स्टोन, आपको रुद्राक्ष, आपको ये जितनी चीजें आप पढ़ रहे हो कि फिटकरी, लौंग, इलायची, चना, सिंदूर, जायफल, इन सब, शंख, तुलसी, ये जितनी चीजें आप देख रहे हो, ये सब कुछ आपको कोर्स में पढ़ाया जाएगा। energy सर्कल्स आपको मिलेंगे। तो आपको एक ही प्रॉब्लम के कम से कम दस विधाओं से आपको चीजें सीखने को मिलेंगी कि जिसके पास कम टाइम है वो ये कर ले, ज्यादा टाइम है तो ऐसा कर ले। और इसके साथ साथ आप लोग को नौ ग्रहों की पूरी REMEDIES, आप लोग एस्ट्रोलॉजर अगर नहीं भी हैं तो भी अगर आप इस रेमेडी कोर्स को कर लेते हैं तो आपके से पास कोई भी प्रॉब्लम कोई आदमी लेकर आएगा, आपके पास इतना बड़ा REMEDIES का एक खजाना होगा कि आप इमीडिएट उसको उस चीज की REMEDIES दे दोगे। आपके पास लोग आते हैं सॉल्यूशंस के लिए तो आते हैं, आपने REMEDIES दे दी तो उसको सॉल्यूशन मिल जाएगा। फाइनेंस से रिलेटेड प्रॉब्लम है या कैरियर की है, हेल्थ की है, रिलेशनशिप की है, मेंटल इश्यू है, फिजिकल इश्यू है, डिप्रेशन है, या आपको लग रहा है ब्लैक मैजिक किया है, या आपको कुछ नजर दोष लग रहा है, या क्या मतलब कुछ भी लग रहा है, किसी भी समस्या से रिलेटेड कोई पर्सन अगर आपके पास आता है तो इमीडिएट इफेक्ट से आप उसको उस चीज की रेमेडी निकाल के दे दोगे, और एक नहीं अलग अलग विधाओं से रेमेडी दे दोगे। किसी का कोई ग्रह का इश्यू है, आपको एस्ट्रोलॉजी नहीं आती, लेकिन आप उन ग्रहों की REMEDIES दे दोगे।
ठीक है, तो आपको ये सब कुछ बहुत डिटेल में मिलने वाला है। साथ में आप लोगों को आ, मैं कल मैंने अनाउंस किया था कल के क्लास में कि देवी देवताओं से रिलेटेड गणेश जी, हनुमान जी, शिव जी, विष्णु जी, दुर्गा माता, लक्ष्मी माता, इनकी पूजा के विधान और इनसे रिलेटेड मंत्र और इनसे रिलेटेड REMEDIES, उपाय, कि आप किस किस देवी देवता के क्या क्या उपाय करो तो आपकी क्या क्या प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सकती हैं, वो सब कुछ भी इसमें मिलने वाला है। पंद्रह दिन का कोर्स है और जिसमें आपको इतना डिटेल कोर्स है कि मुझे लगता है कि पंद्रह दिन से ज्यादा चलने वाला है।
जी।
तो आप लोग आए और ज्वाइन करें। अब आप इनको ऑफर दे दो राहुल।
सो, जैसे गुरु में कल जो स्पेशल ब्लेसिंग्स दिया गया था वो आज कंटिन्यू रखा जाएगा, जैसे double nine double seven and वो सारे ब्लेसिंग्स कंटिन्यू रहेंगे गुरु माँ आज भी।
हाँ, इक्कीस हजार का ये कोर्स है और आप लोग अगर अभी पे कर देते हो और आप अपनी सीट पूरा नहीं भी बुक कर दे पा रहे हो अभी, तो आप सिर्फ ट्वेंटी वन हंड्रेड दे के अपनी सीट बुक कर सकते हैं।
जी।
उसमें आपका चार्ज रहेगा डबल नाइन डबल सेवन। और यस, मेरी प्रेडिक्शन फीस इलेवन थाउजेंड रुपीज है पर प्रिडिक्शन। इसमें मैंने आप लोगों को फ्री प्रिडिक्शन एक एक सबको दिया है। एक दिन आप लोगों को टोटल फ्री प्रिडिक्शन मिलेगी। ओके, तो वो भी ऑफर है आपका वेबिनार में अगर आप पे करते हो तो।
राइट। सो जी गुरु मैम। सो देखिए, आपको स्पेशल ब्लेसिंग्स आज भी कंटिन्यू रखा गया है, जो आज नए जुड़े हैं और कल से जो स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं। गुरुमा जी की तरफ से, साधना मैम की तरफ से स्पेशल ब्लेसिंग्स को कंटिन्यू रखा गया है। Double nine double seven only total energy exchange, लेकिन आपको वेबिनार में पेमेंट करना होगा, टू वन डबल जीरो पे करके सीट रिजर्व करना होगा, ताकि आपको आपके परिवार में किसी भी एक पर्सन को उनके महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के लिए आंसर एंड गाइडेंस के साथ REMEDIES भी कॉम्प्लीमेंट्री दिए जाएँगे एंड स्पेल जार का वर्कशॉप भी कॉम्प्लीमेंट्री रहेगा। साथ ही साथ गुरुमा जी और एक ब्लेसिंग्स दिए थे कि देवी देवताओं के पूजन और उनके REMEDIES कैसे किए जाते हैं, क्या-क्या REMEDIES हैं, वो भी अलग से आपको दिया जाएगा स्पेशल रेमेडी। ये हमारा रामबाण रेमेडी पेटेंट वर्कशॉप है जो बहुत कम ही आते हैं, साल में एक बार ही आते हैं, तो जरूर आप ज्वाइन करें। ट्वेल्थ फेब से स्टार्ट होंगे, one P M and nine P M, two batches are there, both are live on Zoom. Recording, PDF and also professional certificate दिया जाएगा एंड आपको इसमें रेमेडी के भरमार मिलेंगे, जितने रेमेडी आप कभी सुने ही नहीं होंगे या फिर जाने ही नहीं होंगे, पूरा का पूरा भरमार, यूँ कह लीजिए ये हमारा पीएचडी लेवल का कोर्स है सिर्फ और सिर्फ REMEDIES के ऊपर। Eight three double seven zero nine one two zero nine number पे द फर्स्ट नंबर जो शो हो रहा है अभी चैट बॉक्स में भी शेयर कर दिया जाएगा।
उसी नंबर पे आप जी पे, फोन पे या फिर पेटीएम के माध्यम से पेमेंट करके आप ज्वाइन हो सकते हैं। स्क्रीनशॉट, आपका पूरा नाम एंड मोबाइल नंबर शेयर करना होगा। ये हमारे दो हफ्ते का वर्कशॉप है एंड यहाँ पे मैं बैंक डिटेल्स भी शेयर कर रहा हूँ। जो जो स्टूडेंट बैंक के थ्रू पेमेंट करके बैंक ट्रांसफर करना चाहते हैं वो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद आपको इसी नंबर पे डिटेल्स सेंड करने होंगे। Number is eight three double seven zero nine one two zero nine. Two one double zero pay करके सीट रिजर्व कर लें एंड फर्दर रेस्ट अमाउंट आपको आफ्टर टू डेज पेमेंट कर सकते हैं। ये ऑप्शन भी आपको दिया जा रहा है। जी गुरु।
तो चलिए देखिए, कई बार आप सब कहते हो कि हम लोग ने रेमेडी की लेकिन असर नहीं हुआ या उसका प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिला, उसका कारण क्या होता है वो आपको कोर्स में मिलेगा। कैसे REMEDIES करनी चाहिए, क्या तरीके हैं, कौन कौन से दिन, कौन से नक्षत्र, कौन सा, अ, कौन सी किस तरह की REMEDIES के लिए कौन सा दिन उचित है, कौन सा वार, कौन सी तिथि, वो सब कुछ आपको डिटेल कोर्स में पढ़ाया जाएगा ताकि आप लोग REMEDIES का प्रॉपर लाभ ले पाओ। तो चलो हम आगे बढ़ते हैं राहुल, ठीक है, ओके।
जी गुरु मैम जी
तो आप देखो कोई नए लोग हैं तो देखिए जिन लोगों को हेल्थ इशू है सबसे पहले तो वही लोग हैंड रेज करें। हाँ जी गीतू सेठ,
राइट।
हाँ जी
Geetu ma'am, Om Sai Ram, unmute कीजिए।
अनम्यूट करिए बेटा।
प्रणाम गुरु माँ।
खुश रहिए बेटे।
गुरु माँ, मुझे तीन साल से एक प्रॉब्लम चल रही है यहाँ पे, जो डायग्नोज भी नहीं हुई है मेरी, लेकिन इन बिटवीन वो वो तो डायग्नोज नहीं, लेकिन दूसरा मुझे गॉल ब्लैडर का में स्टोन आ गया, वो रिमूव हो गया, दो साल हो गए, लेकिन मेरी ये प्रॉब्लम वहीं की वहीं है तीन साल से, ये मैं हटी नहीं मेरी प्रॉब्लम। प्लस मेरे थोड़े नीज में भी पेन रहता है, मुझे बैक इशू रहता है, सर्वाइकल की दिक्कत मुझे वो भी नहीं जा रही है। ये सब मेरे साथ लगा हुआ है इतने साल से, इसके लिए कुछ करवा दो आपकी ठीक हो जाए।
देखो बेटा, एक रेमेडी तो मैंने हेल्थ की आपको जो अभी इससे पहले दी है, पहली रेमेडी उस बच्चे को दी है, वो रेमेडी बहुत रामबाण है।
हम्म।
और देखिए वो हेल्थ के लिए तो है ही है, वो रेमेडी आपको सिर्फ अपनी अफर्मेशन देनी है जो मैंने पहले रेमेडी दी थी आपको। मैं अभी एक हेल्थ का जार बताती हूँ, आप हेल्थ जार बना के अपने सिराने रख के सोना। तो जो रेमेडी मैंने पहले दी है उस रेमेडी को आप अपनी किसी भी समस्या के लिए अफर्मेशन डाल के अगर करेंगे तो आपकी वो कोई भी प्रॉब्लम, चाहे वो हेल्थ से रिलेटेड हो या वेल्थ से रिलेटेड हो, ठीक है, वो दूर होगी। अब आपको मैं एक, अ, हेल्थ जार बताती हूँ, ठीक है। आप मेनली ये, अ, आप कह सकते हो कि ये हेल्थ और वेल्थ दोनों में काम करेगा। और चलिए जार में आगे बताऊंगी, मैं आपको एक पोटली बताती हूँ। आप एक पोटली बनाइए, रत्नों की पोटली आपको बताती हूँ, स्टोन्स की। आपको क्या लेना है, उसको रख, अगर आप पोटली बना रहे हो तो आपको ग्रीन कलर का पाउच लेना है, उसमें बनाना है। और अगर आप जार में डाल के रखना चाहो तो आप जार में रख लो, उसे आप कांच का जार लीजिएगा, उसमें उनको रख लीजिए। और या तो इस तरह की भी छोटी बॉटल्स होती हैं, ठीक है, जैसे मैंने तो इसमें एमेथिस्ट रखा हुआ है, इस तरह के उसमें आप छोटे छोटे पीसेस उन सबके डाल सकते हैं, इससे थोड़ी बड़ी बॉटल ले सकते हैं, उसको साथ में कैरी कर सकते हैं, पोटली को भी और उसको भी, और अपने सिरहाने रख भी सकते हैं, ठीक है, अपनी टेबल पे रख सकते हैं, जहां आप काम करते हैं वहां रख सकते हैं। आपको क्या लेना है, आपको क्लियर क्वार्ट्ज जिसको स्फटिक कहते हैं, उसके छोटे छोटे पीसेस या एक बड़ा एक एक पीस ले लो या छोटे छोटे टुकड़े ले लो, एज you like, ठीक है। आपको क्लियर क्वार्ट्ज लेना है, आपको रेड जैस्पर लेना है, लिखते जाइए आप लोग। इसके अलावा आपको रोज क्वार्ट्ज लेना है, टाइगर आई लेना है, ओके, और ग्रीन एवेंचुरीन लेना है आपको, मून स्टोन लेना है, और ब्लैक टर्मोलाइन लेना है, ग्रीन जाडे, ग्रीन जाडे लेना है, और लेपिस लाजोली लेना है, एमेथिस्ट लेना है, और ब्लड स्टोन लेना है, और सेलेलाइट लेना है, ब्लैक हकीक, काला सुलेमानी पत्थर आता है, ब्लैक हकीक, काली हकीक, ओके, तो वो आपके बहुत सारी चीजों में वर्क करता है, तो वो ले लीजिएगा। उस काले पत्थर पे अलग अलग निशान, धारियां, स्पॉट्स होते हैं, ओके, ब्लैक हकीक के नाम से आप मांगोगे तो आपको मिलेगा, है ना। इसके अलावा हॉलाइट, हॉलाइट के टुकड़े लेने हैं, ठीक है, और इनको लेकर आठ से दस घंटे आप इनको सेंधा नमक के पानी में डाल के छोड़ दीजिएगा, ताकि स्टोन्स जहां से भी आते हैं, वो कितने भी हाथों में होके आते हैं, तो एनर्जीज लेता है, हर स्टोन energy ले लेता है जितने लोग उसको टच करते हैं, या जिस भी एनवायरनमेंट में रहता है वहां की वो energy लेता है। तो आठ से दस घंटे आपको उसको सेंधा नमक के पानी में भिगो के रखना है। और क्या करना है कि फिर उसके बाद निकाल के पांच मिनट नल के नीचे, आपको चलते पानी के नीचे, अब नल में आप किचन के नल में करिएगा, बाथरूम मत चले जाइएगा, ओके, उसको कर लीजिएगा ऐसे कि पानी उसके ऊपर से गिरता रहे पांच मिनट। तो इस तरीके से वो प्योरीफाई हो जाएंगे। फिर इनको साफ कपड़े में पोंछकर या तो आप पाउच बना लीजिए, और अगर आप छोटे छोटे पीसेस ले रहे हैं तो इसी तरह की बॉटल में भर लीजिए। इसको आपको क्या करना है कि आ, मंदिर में रखिए, इसके ऊपर धूप बत्ती करिए, ओके, आपको धूप बत्ती करना है, धूप बत्ती करके अ, अपनी अफर्मेशन रखिए हाथ में लेके, जो भी जिस चीज के लिए आप मेंटल हेल्थ के लिए ले रहे हैं, आप फिजिकल हेल्थ के लिए ले रहे हैं, और ये हेल्थ और वेल्थ दोनों के लिए होता है। आप अपनी अफर्मेशन डालिए, मंदिर में रखिए, अफर्मेशन डालिए। और अगर देखिए तो आपके ऊपर है ना, जितना गुड़ डालो उतना मीठा होता है, तो आप उसके ऊपर हेल्थ से रिलेटेड अगर आप कर रहे हैं तो आप कोई भी बुद्ध भगवान का वो करिए हेल्थ के लिए। आप ओम बुद्धाय नमः, ओम गम गणपति नमः आप कर लीजिए, या आप कोई भी दुर्गा मंत्र, हनुमान जी का मंत्र, शिव जी का कर सकते हैं, महामृत्युंजय मंत्र कर लीजिए, वो आपको अच्छी हेल्थ देता है। या आपके ऊपर है, आप उसके पास कोई भी चीज रख के उसको रख के जो भी आपके इष्ट देवता है आप उनका मंत्र जाप करिए, अफर्मेशन आप अपनी डालिए जिस चीज के लिए उसको आप बना रहे हो। फिर इसको आप अपने साथ कैरी कर सकते हो, एक साथ आप दो तीन भी बना सकते हो पोटलियां।
हम्म।
जब आप इतनी क्रिया कर रहे हो तो एक साथ ज्यादा कर लो, ताकि आप उसे अपनी ऑफिस टेबल पे भी रख लो, आप अपने सिरहाने भी रख लो, आप अपने पर्स में भी डाल के लेके चलो। तो ये आपके सब चीजों के लिए आपके काम आएगा। आप इसको करो, आप देखोगे कि आपको इससे काफी रिलीफ मिला। और जिस भी चीज के लिए आप इसको हेल्थ या वेल्थ जिस भी चीज के लिए करेंगे उसमें ये काम करेगा। आप अफर्मेशन दो तो आप देखो बेटा ऑल द बेस्ट, आप जल्दी ठीक हो जाओ।
राइट।
और अपने घर से पुराने टॉवल्स हटा दो, जो फेडेड हैं उनको हटा दो।
हाँ जी। पुरानी।
ओके, हाँ
अच्छा ठीक है गुरुमा, ठीक है। Thank you so much.
चलो All the best बेटा।
Thank you.
राइट गुरुमा, सिर्फ और सिर्फ ये रेमेडी ही ग्यारह हजार का होगा, जो आपने आज बहुत बड़ी रेमेडी सबके साथ शेयर की है, तो इसका आप जरूर लाभ उठाएं एंड ग्रेटिट्यूड रहें। साथ ही साथ आपके फीडबैक भी जरूर शेयर करें, क्योंकि ये सारी रेमेडीज कोई भी ऐसे फ्री में नहीं बताते। जी गुरुमा।
तो आप ये सोचो ना क्लास में इनको क्या मिलने वाला है, आपकी इमेजिनेशन से ज्यादा आप लोगों को क्लास में मिलने वाला है।
जी गुरुमा।
ओके, तो आप लोग, अ, मेरा तो यही आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग क्लास अटेंड करें, अदरवाइज योर विश,
जी।
क्योंकि क्लास में आपको उनके विधान भी बताए जाते हैं कि किस चीज की रेमेडीज किस दिन, किस तिथि, किस वार, किस टाइम, ठीक है, वो बहुत सी चीजें होती हैं जो आपको हम क्लास में बताते हैं। फेस किस डायरेक्शन में करना है, आपका, अम, आसन किस कलर का होना चाहिए, तो इस टाइप का सब कुछ उन रेमेडीज से रिलेटेड आपको क्लास में पूरा डिटेल में बताया जाता है।
जी गुरुमा। एंड गुरुमा, जैसे कि हर एक एस्पेक्ट के लिए भी प्रिसाइज रेमेडी रहेगा क्लासेस।
बिल्कुल बिल्कुल, और एक नहीं रहेगा कि किसी एक एक प्रॉब्लम के लिए पचासों रेमेडी मिलेंगी इनको और अलग अलग उसमें मिलेंगी।
जी। जी गुरु
उनके यंत्र भी मिलेंगे, मंत्र भी मिलेंगे, energy सर्कल भी मिलेंगे और स्विच कोड भी मिलेंगे, स्विच वर्ड भी मिलेंगे, स्पेल जार भी मिलेंगे, क्रिस्टल भी, एवरीथिंग, सब कुछ उसमें कवर अप होगा।
तो जी गुरु मैम, सो ये आप ऑक्यूल्ट साइंस में जुड़े हों या नहीं हों, उपाय तो सबके लिए ही चाहिए होते हैं। तो अगर आप सीख जाते हैं, जान जाते हैं कि किस प्रॉब्लम के लिए कौन सी रेमेडी एंड कब करना है, पूरा का पूरा हर एक एस्पेक्ट के लिए, तो इसमें आपको महारत मिलने वाला है। एंड आल्सो साइड वाइज आपका करियर भी स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि हमारे ये प्रोफेशनल कोर्सेस हैं जो ऐसे डिजाइन किए जाते हैं कि आप इससे रोजगार भी कर पाए। जी गुरु
बिल्कुल, ये प्रोफेशनली काम कर सकते हैं। इस कोर्स को करने के बाद आप अपने नाम के आगे रेमेडी एक्सपर्ट लगा के, ठीक है, आप बाकायदा लोगों को अपनी प्रिडिक्शन दे सकते हैं और उनको REMEDIES दे सकते हैं उनकी प्रॉब्लम सुन के, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम कोई आदमी लेके आया आप उससे रिलेटेड REMEDIES दे देंगे।
जी
ठीक है,
जी गुरु राइट।
अब ये एक संजय है, इनको ले लो जरा।
जी संजय सर, ओम साई राम, अनम्यूट कीजिए,
हाँ बेटे, अनम्यूट करें।
अनम्यूट कीजिए संजय सर।
जी जी जी। हरे कृष्णा गुरुमा।
राधे राधे बेटा।
जी। अ, गुरुमा मेरे को दो तीन साल से अ, मतलब हार्ट का थोड़ा पल्पिटेशन होता था, हार्ट बीट बढ़ती थी और फिर दवाइयाँ वगैरह चल रही है, लेकिन और अ, ये दिक्कत थी तो अभी थोड़ा ठीक है, लेकिन अभी मतलब दो तीन साल से मेरे को शारीरिक दिक्कत चल रही है। अभी आज अ, अभी पंद्रह बीस दिन या एक महीने से मेरे को राइट पैर में भी दिक्कत आ रही है, राइट पैर दुखता है और सर्वाइकल भी है।
यस, ए, ए, एक सेकंड, लाल किताब की REMEDIES भी होंगी।
जी।
देखो बेटा, पहली चीज बताओ कि आप फ्लैट में हो या जमीन पे बना हुआ मकान है आपका? वैसे तो मुझे आ, मैं कह रही थी कि जमीन पे बना दिखता है।
जमीन पे बना हुआ मकान।
आ, आपने थोड़ा आपका ये बताओ कि आप सिर्फ अपनी बाथरूम की डायरेक्शन मुझे बताओ।
बाथरूम की direction
North, north east,
north east में तो पूरा तरीके से नहीं है, नॉर्थ ईस्ट से थोड़ा सा इधर है।
नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के बीच में आ रहा होगा ना आपका?
अ, नहीं नहीं मैडम, उसके बाद साउथ के, साउथ और ईस्ट के बीच में आ रहा है, नॉर्थ ईस्ट के बीच में।
या सिर्फ एक बात, सिर्फ एक बात, नॉर्थ ईस्ट के बीच में आ रहा है ना?
नॉर्थ ईस्ट के बाद आ रहा है।
नॉर्थ ईस्ट समाप्त होके ईस्ट और साउथ के बीच में आ रहा है।
एग्जैक्टली। जी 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 जी।
आपकी टॉयलेट सीट ईस्ट की ओर आ रही है?
नहीं की
मैं देखिए आपका बाथरूम मुझे गड़बड़ दिख रहा है, और ये जो आपने कलर करा रखा है, ये आपने किस डायरेक्शन में करा रखा है रेड कलर?
जी। वेस्ट में।
आप एक बार अपने घर की ग्रिड बनवा लो मेरे कहने पर।
जी जी जी।
और ग्रिड ऐसे नहीं बनती, ग्रिड के लिए प्रॉपर आपको ड्राफ्टमैन होता है जो आता है, जो ग्रिड बनाता है, इतने इतने डायरेक्शन से चीजें बदलती हैं, ठीक है? तो आप कर लो। और आपके घर में आप चम्मचें होती है ना खाने वाली,
जी।
और चाकू, दोनों चीजें काफी हैं, और जो यूज नहीं हो रहे वैसे भी हैं, वो आप अपने घर में लेडीज को बोलिएगा या तो यूज करें और या मतलब उनको ठीक है बदलते रहो। आप किसी चम्मचे सबके यहाँ भी होती हैं बहुत, मेरे यहाँ भी बहुत है, पर हम चेंज करते रहते हैं, तो आप उससे करवा लो, ठीक है?
जी जी। जी जी।
क्योंकि ये जो धारदार चीजें हैं और ये अगर आप यूज नहीं कर रहे होते हैं तो ये भी आपको कहीं कहीं धारे दे जाती हैं, तो आप इसको देख लो और यूज में ले लो या हटवा दो फिर, ठीक है?
जी जी। गुरुमा मेरे को माइग्रेन का बहुत दिक्कत है, मतलब कई सालों से है।
और आपका आपका मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं दिख रही हैं, इसीलिए मैंने आपको अनम्यूट कराया है, ठीक है?
जी जी।
देखिए REMEDIES मैंने हेल्थ से रिलेटेड बहुत दे दी हैं, जो दी हैं आप इनको कर लो, ये आपकी हेल्थ के लिए भी होंगी, ठीक है?
जी।
या आपकी हेल्थ के लिए भी होंगी जो मैंने हेल्थ की REMEDIES दी हैं।
कोई माइ, माइग्रेन स्पेसिफिक हो तो गुरुमा दीजिए ना, माइग्रेन की तो काफी सुना है।
बाकी आप, आप देखिए माइग्रेन के माइग्रेन के देशी टोटके होते हैं, एक टोटका बता देती हूँ आपको, आ, वो काम करता है।
जी जी। जी।
आप गुड़ का एक ढेला लेकर जाइए चौराहे पे,
जी।
बड़ा ढेला, और चौराहे पे जाके उस ढेले को दांत से काट के आधा खा लीजिए, आधा फेंक दीजिए और मुड़ के आ जाइए, फिर पीछे मुड़ के मत देखिएगा।
मतलब पीछे फेंकना है कि आगे फेंकना है, मतलब गुड़ तो?
आ, नहीं, आप आगे फेंक दो और फिर मुड़ के आ जाओ, यू टर्न लेके, क्रॉस मत करना चौराहे,
जी। ठीक ठीक।
क्रॉस मत करना।
जी।
एक रेमेडी है। बाकी जलेबियों को दूध में भिगो के खाओ, उससे भी माइग्रेन ठीक होता है।
जी।
दूध जलेबी खाओ सुबह खाली पेट, उससे भी माइग्रेन ठीक होता है, ठीक है?
जी।
राइट।
Thank you.
और एंड तक रुकना, लास्ट में आप लोगों को एक बाथ रेमेडी दूंगी, सबसे लास्ट में दूंगी वो वो बात आप हर प्रॉब्लम के लिए, अपनी फिजिकल के लिए उस बात को लो, आपकी फिजिकल फाइनेंशियल सब प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होंगी।
जी।
और वो स्टैम्प पेपर ले लो और उस पर लिख लो, उस उस बात जो मैं आपको दूंगी उससे नहाना शुरू कर दिया तो मैं इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे चैलेंज के साथ बोल रही हूँ, अगर आपने उसको लगातार कर लिया उपाय को, नहाने वाले को सिर्फ, और आपके जीवन में परिवर्तन ना आए हर तरह का सुखद, तो आप मेरे ऊपर क्लेम कर देना कोर्ट में, टेस्टेड एंड ट्राइड वाला है, जिसको मैंने कितनों के ऊपर आजमाया है।
जी जी।
और आप ये सोच लो कि कोई ऐसा बंदा है ही नहीं एक्सेप्शनली भी जिसको रिलीफ नहीं मिला। वो मैं एंड में दूँगी सबको।
राइट
चलो, ऑल द बेस्ट है, आप जल्दी से ठीक हो जाएं।
Thank you. जी।
राइट गुरुमा। सो uh, जैसे कि गुरुमा ये जो एक रामबाण उपाय आपने बताए हैं वो बहुत ही कारगर एंड बहुत ही फायदेमंद होगा सबके लिए। एंड उसके साथ साथ ये एक हुआ कि आ, मिष्टान का आनंद भी लें और उससे रोगों से छुटकारा भी हो जाए।
देखो, बहुत से राहुल टोटके होते हैं जो इस टाइप की बीमारी होती है ना, कि जॉन्डिस हो गया, माइग्रेन हो गया, इनमें आप आ, मतलब ठीक है आप ट्रीटमेंट लो, बट ये जो छोटे छोटे टोटके हैं ना, ये बहुत काम आते हैं।
जी
कोई जड़ी बूटी हम बता देते हैं कि उसको आप बांध लो। कई बार अगर हम अफोर्ड नहीं कर सकते तो हमारे पास रत्न पहनने के पैसे नहीं है, तो उसकी जगह हम कौन सी जड़ी या किस पौधे की जड़ हम बांध लें या गले में पहन लें, तो हमको उसका अपने एक रत्न के बराबर ही बेनिफिट मिलता है। ये सब कुछ आप पढ़ने वाले हो कोर्स में।
जी। सो uh, जैसे बहुत सारे जेमस्टोन्स तो सबको पता ही होगा कि प्राइस कितना रहता है, बहुत ही महंगा होता है, तो उनको धारण किए बिना ऐसे ग्रहों के रिलेटेड और भी कई सारी चीजें हैं जो आप कोर्स में बताएंगे, जिसको धारण करके उनका ब्लेसिंग्स हमें मिल सकते हैं और प्रॉब्लम भी दूर हो सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मतलब आप अभी तक मैं समझती हूँ इतना बड़ा रेमेडी कोर्स नहीं आया होगा जो रेमेडी कोर्स मैं अब कराने जा रही हूँ।
जी
ठीक है,
जी गुरु
एक है माधुरी पिसाल। हाँ जी, अनम्यूट करिए खुद को।
जी। माधुरी मैम, ओम साईराम, अनम्यूट कीजिए।
हाँ जी माधुरी, बोलिए माधुरी।
मैम। अ, अ, मैं दो क्वेश्चन है। एक मेरी बहन है, उसका तो बर्थ डिटेल कुछ भी नहीं है, लेकिन उसको कैंसर हुआ है, वो अनमैरिड है और उसको पहले बार तो ब्रेस्ट में हुआ था, वो निकाला था ऑपरेशन करके। अभी उसके पीठ में बहुत दर्द हो रहा है, तो अभी उसको थोड़ा रिलीफ मिल जाए इसलिए कुछ कर सकते हैं?
आपको मैंने कहा मैं एक नहाने का वो बताऊंगी, एंड में बताऊंगी, आप उसको करना।
हाँ।
और जितनी मैंने अभी remedies दी हैं ये आप इनमें से कुछ भी कर सकते हो जो आपको ठीक लगे, जो इजिली कर पाए।
ठीक है।
ठीक है मैम। और दूसरा वो मेरी बहन को मैंने आपका नंबर दिया था, लेकिन आपने वो फोन नहीं रिसीव नहीं किया। उसको दिया था, उसकी लड़की के लिए दिया था, तो उसकी लड़की का अ, वो भी जन्म से ही उसको सेरेब्रल पाल्सी है। अभी उसका एज कम से कम ट्वेंटी नाइन या थर्टी है।
तो आप उनको बोल, आप उनको बोलिएगा कि वो मुझे दोबारा कॉल कर लें या व्हाट्सएप पे एक मैसेज डाल दें कि भाई ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है और मैं आपसे प्रेडिक्शन लेना चाहती हूँ।
हाँ।
ठीक है,
राइट
हाँ ठीक है, thank you.
हाँ आप उन्हें बोल दीजिएगा। ठीक है, ऑल द बेस्ट।
Okay ma'am, thank you.
और आपकी जो बहन है उनके घर में बहुत सारा कबाड़ है जो यूज नहीं हो रहा सामान वो है।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसके अलावा तार दिख रहे हैं उलझे हुए मुझे, आप उनको बोलना इस टाइप की सब चीजें घर से निकाल दें, आप उनको बोलो।
हाँ। ठीक है, ठीक है, मैं बोलती हूँ।
ठीक है, हाँ उलझे हुए तार हैं, छोटे छोटे पीसेस हैं तार के, उलझे तार के पीसेस हैं, बहुत सा ऐसा सामान जो वो इस्तेमाल नहीं हो रहा, वो सब घर से निकाल दो।
यस यस। हम्म। है है।
हाँ मैं देखिए जब आपसे करने बंदा एक कनेक्शन जोड़ती हूँ तो मुझे बहुत कुछ दिखता है, है ना, और बहुत चीजें मैं नहीं बोलती हूँ, बहुत चीजें कह देती हूँ कि चलो, तो आप वो उनसे कौन निकाल रहे हैं।
बोलती हूँ।
जहां वो सामान है वहां धूल मिट्टी भी है, वहां मकड़ी के जाले भी हैं, वहां बहुत कुछ है, तो उस जगह को साफ करवा दो प्लीज, और बाहर करवा दो, कबाड़े से मोह मत करो।
हाँ मैं बोलती हूँ।
ठीक है,
राइट
हाँ मैं बोलती हूँ वो सब निकालने के लिए, क्योंकि बहुत क्या होता है वो अनमैरिड है तो उसकी बहुत चिंता लगती है, बाकी कुछ नहीं।
हाँ चलिए, नहीं आप करवाओ, ये करवाओ, उनसे बोलना मुझसे प्रिडिक्शन लेंगी वो, आ, मुझे मैसेज डाल देंगी।
हाँ।
ओके, ऑल द बेस्ट है।
Okay okay.
right. So Madhuri ma'am, आप बाद में कांटेक्ट कर सकते हैं मैम से, व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिए और आपको रिप्लाई मिल जाएगा। राइट जी गुरु मैम।
चलो मैं बहुत परेशान लोग जितने हैं
जी
उनको ढूंढती हूँ। रोजी की मुस्कुराहट बहुत अच्छी है, लेकिन बेटा <laughs> मैं थोड़ा ज्यादा परेशान लोगों को देख रही हूँ। ये कि सुनील मोहरकर, इनको, हाँ जी सुनील जी अनम्यूट करिए खुद को।
जी जी सुनील सर, ओम साईराम अनम्यूट।
हाँ।
हाँ जी सुनील जी बोलिए।
हाँ मेरा हाँ, मैंने दो हजार चौ पंद्रह को कुछ इन्वेस्ट किया था अ, पैसा, लेकिन वो अब तक नहीं आया है।
इन्वेस्ट किया था, कहाँ किया था?
शेयर शेयर मार्केट में। वो जो दो लोग थे उनके पास गए, लेकिन वो दो लोग फ्रॉड निकले।
शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करोगे तो शेयर तो शेयर्स हैं, या तो उठते हैं या डूबते हैं, तो उससे अ, मतलब मैं कनेक्ट समझ नहीं पा रही।
हम्म। नहीं वो वो अ, भाग भाग गए लेके एक तो फ्रॉड था उसको जेल भी हो गई।
ओके, मतलब आपने किसी लोगों को पैसा दिया था, आपने शेयर में नहीं इन्वेस्ट किया था, आपने लोगों को दिया था कि तुम इन्वेस्ट कर दो, लाइक that.
और हाँ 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 बराबर। हाँ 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 हाँ। तो उनको उ, उ, उनसे कुछ मिल सकता है क्या?
तो आप क्या चाहते हैं?
अगर कुछ अ,
ये तो देखिए प्रिडिक्शन वाली चीज हो गई है ना।
हम्म
अ, नाम बताएँ दोनों लोगों के आप।
एक अ, गणेश काले नाम का है।
जो जेल में है उसका नाम बताएँ।
हाँ वही अ, बेल पे छुटा है वो अब उसने दूसरे जगह भी फ्रॉड किया है उसने।
ओके, और दूसरे का क्या नाम है?
अ, पालवे नाम का है, सुरेश पालवे।
एक के बाल घुंघराले हैं, कर लिए थोड़े।
अ, नहीं दोनों के प्लेन है।
एक कोई करली बाल वाला भी है बीच में इन लोगों के साथ,
अच्छा।
जिसके बाल घुंघराले हैं। ये खाली दो लोग नहीं है,
हम्म हम्म, अच्छा।
ये चार लोग हैं।
हम्म हम्म
एक का रंग सांवला है और हाइट फाइव सेवन के करीब है,
हम्म हम्म, हाँ बराबर है।
है ना?
हम्म।
देखो जी, पैसा तो आपका नहीं मिलेगा।
अच्छा। ठीक है, यानी अपना म- ध्यान का, कहीं पे अ, मोड़ सकते हैं अभी।
ध्यान मोड़ सकते बोले तो
यानी वो तो टेंशन रहता है ना कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ऐसा करके अभी ये ये तो बात छोड़नी ही पड़ेगी ना।
देखो, इस चीज से अपने दिमाग को हटा लें तो बेटर है, आगे बढ़े।
हाँ हाँ वो हाँ हाँ
आपके पैसे का रिकवरी का कुछ नहीं दिख रहा।
हाँ।
आपके आगे दो लोग आए हैं, उनके साथ भी दो लोग हैं।
हम्म हम्म।
इनमें से एक, जो दो लोग आपके साथ थे उनमें से एक का मैंने आपको हुलिया बताया कि रंग सांवला है, हाइट हाइट फाइव सेवन के करीब है उसकी, है ना?
हाँ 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 बराबर है। हाँ ये।
हाँ, लेकिन जो तस्वीर के पीछे लोग हैं, पैसा उनके पास है, इनके पास भी नहीं है।
हम्म हम्म, अच्छा।
तो आपका पैसा तो आपको नहीं मिलेगा।
ठीक है मैडम, वो तो फिर से मन से मन से बात अभी।
आप निकाल दो अपने माइंड को क्लियर करो, निकाल दो और किसी दूसरे डायरेक्शन में लगाओ।
हाँ। हो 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 यस यस यस।
जो चला गया उसके पीछे मत दौड़ो, अब आप वहां दौड़ जाओ जहां कुछ दूसरा कर लो।
हम्म। चल चलेगा चलेगा।
ठीक है।
Okay okay madam. Thank you.
आ, आपके मिसेस के कमर, आपके मिसेस के हेल्थ की बताओ, नीचे के हिस्से में प्रॉब्लम है मिसेस को?
ए हाँ, और उसको वे, वेरे वेरे को वेरिकोज वेन है उसको।
नहीं नहीं, आ,
हाँ हाँ। पैर में पैर में वेरिकोज वेन है उसको।
नीचे के हिस्से में उनके शरीर के कमर के नीचे के धड़ में नीचे में प्रॉब्लम दिखता है, है ना, दर्द तकलीफ और परेशानियां।
हाँ हाँ बराबर है। या हाँ। हम्म,
ठीक है, तो ठीक है, आपको हेल्थ चीजें मैं बता रही हूँ, जो चला गया जाने दीजिए, हेल्थ पे ध्यान दीजिए और मिसेस के हेल्थ पे ध्यान दीजिएगा।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हाँ हाँ। ओ ओ ठीक है मैडम।
ओके, आने वाले टाइम में उनके हेल्थ पर ध्यान दीजिए, आपको ये मेरी सलाह है।
हम्म। हम्म।
ओके, चलिए, All the best है।
चलेगा। Okay madam. Thank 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 you madam.
Right गुरुमा। सो ऐसे ही आपको गाइडेंस मिल मिलने वाला है। जो अभी टू वन डबल जीरो पे करके सीट रिजर्व करेंगे, आपको एक बहुत ही मूल्यवान प्रश्न जो आपके जीवन में blockages, health problem, relationship, court case कुछ भी है, उसके रिलेटेड आपको डिटेल जानकारी एंड रेमेडी दिया जाएगा गुरुमा जी की तरफ से। लेकिन आपको अभी टू वन डबल जीरो पे करके सीट रिजर्व करना होगा। जी गुरुमा
चलो एक ही प्रवीण कुमार मोगा को ले लो।
जी। प्रवीण सर अनम्यूट कीजिए।
हाँ जी प्रवीण जी, अनम्यूट करें, बोलिए प्रवीण जी।
जी प्रवीण सर अनम्यूट कीजिए। जी
हाँ, नमस्कार मैम।
नमस्कार।
मैम मैं काफी परेशान चल रहा हूँ पिछले अ, आठ दस साल से। मेरी वाइफ को और बेटी को हेल्थ इशू भी है और पीसफुल नहीं है लाइफ में।
आपके यहाँ मल्टीपल प्रॉब्लम है, देखिए जिस पे मेरी निगाह जा रही है और मुझे वो ज्यादा परेशान लग रहा है, मैं उसी को, उम, जिसका अस्त व्यस्त है स्थिति, उसी को अनम्यूट कर रही हूँ। तो आपके ऊपर मेरी निगाह गई और मुझे ये दिखा कि आप परेशानी में हैं, तो इसलिए मैंने आपको अनम्यूट किया। तो देखिए आपके यहाँ मल्टीपल इश्यू हैं, दिख रहा है।
बिल्कुल मैम।
और इसके अलावा अब आप क्या चीज मुझसे कोई एक चीज पूछ लीजिए जो आप जिसके बारे में मुझसे बात करना चाहते हैं।
मैम एक तो मेरी वाइफ को हेल्थ इशू बहुत है
तो देखिए हेल्थ इशू के मैंने अभी कई रेमेडीज दी हैं, अगर आप थे
Actually ma'am sorry to say कि मैं जो ना एक्चुअली ऑफिस से थोड़ा सा लेट आया और आपकी क्लास मेरे को एट थर्टी ज्वाइन करनी थी, तो मैं नाइन फिफ्टीन पे ज्वाइन कर पाया और ट्रैफिक में ऐसा फंसा हुआ था कि और आज मेरे को
तो राहुल, राहुल यूट्यूब पे मिलता है ना ये?
जी गुरुमा, ये आ, जैसे एक रिवाज होता है कि हमें कुछ ना कुछ पे करना पड़ता है कुछ सीखने के लिए, तो सारे स्टूडेंट से अनुरोध है कि हमारे आज का वीडियो गुरुमा जी की तरफ से ब्लेसिंग्स के तौर पर साधना मैम की तरफ से अपलोड कर दिया जाएगा यूट्यूब में, लेकिन आपको कम से कम टेन से फिफ्टीन लोगों को शेयर करना होगा क्योंकि उनको भी ये ब्लेसिंग्स मिल सके।
डेफिनेटली डेफिनेटली
हाँ, मतलब हाँ आप लोग करो और एटलीस्ट उसके चैनल को आप लाइक सब्सक्राइब और शेयर करो अ, कि आपको कोई चीज कहीं से मिल रही है। तो देखिए energy एक्सचेंज किसी भी वे में बहुत जरूरी होता है, है ना।
डेफिनेटली मैम, but but ma'am please
और जितने भी प्लेटफॉर्म पर लोग मौजूद हैं, जिस किसी ने भी मुझसे रेमेडी ली या पूछा है, बेटा इस नाम के गाय को दो केले जरूर खिला देना, क्योंकि जब आप किसी से कुछ पूछते हो तो आप उस समय याचक होते हो और जो बता रहा है वो ब्राह्मण का कार्य करता है, तो आपके ऊपर ब्राह्मण ऋण चढ़ता है।
right ma'am,
तो आप लोग जो भी प्रिडिक्शन लेते हो क्लास में भी, उस नाम के गाय को दो केले अवश्य खिला दिया करो बेटा, ताकि आप लोगों के ऊपर कोई ऋण ना रहे।
ठीक है,
ओके,
ठीक है मैम। मैम एक छोटी सी प्लीज मेरी हेल्प कर दें। हाँ, म- म- मेरी बेटी की एक तो शादी नहीं हो रही और दूसरा वो अ, उसको हेल्थ इशू भी है, प्लीज उसके लिए कोई रेमेडीज मुझे बता दें प्लीज।
बोलिए।
बा, बाकी I will join your call.
देखिए आज का वेबिनार जो हमने रखा था वो हेल्थ, मेंटल, फिजिकल हेल्थ और वेल्थ के ऊपर रखा था, लेकिन, लेकिन आ, आपकी लड़की की अगर शादी नहीं हो रही है तो आप एक काम करना, मैं एंड में जो स्नान बताऊंगी वो उसके भी, उसके भी काम आएगा शादी के लिए भी।
हाँ हाँ जी, ओके ठीक है।
ओके, और एंड तक आपको मैं एक शादी की आ, मतलब स्नान के साथ जिनकी भी शादी नहीं हो रही, एक विवाह की रेमेडी मैं आप लोगों को दूंगी।
और वो जो उसकी
ओके, आप रुकिए एंड तक और वो लिख लीजिएगा।
राइट मैम, राइट मैम, हाँ जी ठीक है, thank you, thank you, thank
all the best है। और हाँ, आपके यहाँ पर चादरें हैं फेडेड, जिनके रंग उतरे हुए हैं,
you, okay
उनको आप हटवा दो, ठीक है।
ठीक है मैम, ठीक है,
आप उन पे सोते हो, आपकी energy पूरी सोते टाइम होती है। तो देखिए अब आपसे मेरी energy कनेक्टेड है तो मैं आपके घर को देख रही हूँ, तो आपके यहाँ रंग उतरी हुई फेडेड चादरें मुझे दिख रही हैं, तो आप उनको हटवा दो।
ठीक है ओके हटा ठीक है मैम, ठीक है ma'am, thank you ma'am, thank you, thank you.
ओके, ऑल the best.
Praveen ji confirm करिए कि है या नहीं है।
जी सर, अनम्यूट कीजिए प्रवीण सर।
जो आपको,
हाँ, अरे सुनिए एक मिनट इधर आइयो।
जो आपको बताया गया वैसा है या नहीं है, कंफर्म करिए।
मैं वो तो मैं वाइफ से पूछता हूँ ना, एक सेकंड वो बुलाता हूँ उसको।
<laughs>
राइट मैम, सो इस बीच हमारे साथ
आ, हमारे घर पे ए, कोई शेडिंग चादरें हैं? हाँ हाँ, तो वो, वो चादरें सारी हटा दो, तेरी हेल्थ इशू हो जाएगी।
अच्छा है ना, बस इतना बता दो प्रवीण जी।
हाँ जी, हाँ जी, उन्हें, उनको यूज नहीं करती, बट वो है इसके पास रखी हुई है।
रखे है ना? हाँ, तो वो रखी हुई दिख रही है मुझे।
हाँ जी, ओके
चलो चलो
राइट मैम,
ठीक है मैम, ठीक ठीक है मैम, मैं बो, बोल देता हूँ उनको, वो हटवा देंगे।
राइट। सो इस बीच हमारे साथ जुड़ चुके हैं sairamkreations प्लेटफॉर्म की ओर से the very renowned astrologist, numerologist, vastu consultant and multi modality remedies expert respected Sadhana Gulati ma'am.
चलिए ठीक है। दरवाजा खोलो।
Good evening ma'am, namaste, Om Sai Ram and welcome to the master class.
Om Sai Ram everyone, Sai Ram गुरु माँ। बढ़िया से सबके घरों में घुस रहे हो, देख रहे हो क्या क्या किसको कहाँ हटाना है।
सोम साईराम।
तो ऐसे ही जैसे औषधि स्नान की गुरु माँ बात कर रही थी, आप लोगों को ऐसी REMEDIES मिलने वाली हैं इस कोर्स में। मतलब मैं तो इसको खजाना बोलती हूँ हमेशा की तरह, क्योंकि कितनी भी समस्या आ जाए लाइफ में और अगर मुझे पता हो कि मेरे पास समाधान रेडी है, तो वो समस्या ना मेरे को समस्या नहीं लगती। ह-, सारा खेल ही आपके सबकॉन्शियस माइंड का है। अगर आपका सबकॉन्शियस नेगेटिव हो गया तो फिर तो आपको लाइफ में कोई छोटी सी भी चीज प्रॉब्लम लगेगी, कोई छोटी सी भी बात हो गई, कोई छोटी सी घटना हो गई आपके साथ, आपको लगेगा यार ये तो मेरे साथ हमेशा होता है, मैं तो हमेशा प्रॉब्लम में रहती हूँ या रहता हूँ, है ना। और अगर आपके पास REMEDIES होंगी या आप पहले से ही ऐसे कुछ उपाय कर रहे होगे कि आपके साथ वो प्रॉब्लम ही ना आए, तो आपकी लाइफ में कितनी ब्लेसिंग आएगी आप ये सोचिए। तो इसी ब्लेसिंग को और बढ़ाने के लिए हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं समस्या और समाधान। इसमें ना ही आपको किसी ऑकल्ट साइंस की नॉलेज की जरूरत है, ना एस्ट्रो चार्ट, ना न्यूमरो चार्ट, सिर्फ और सिर्फ आपने सामने वाले की प्रॉब्लम सुननी है और उसको समाधान देना है। टोटल 10 पीडीएफ है इस वर्कशॉप के, जिसमें प्रोटेक्शन REMEDIES, ब्यूटी REMEDIES और जनरल REMEDIES हैं, relationship, love life, black magic, करा कराया, हर चीज की आप लोगों को प्रॉपर पीडीएफ मिलने वाले हैं, REMEDIES मिलने वाली हैं। और जैसे गुरु माँ बता रही थी कि कुछ औषधि स्नान, स्पेल जार्स, मतलब बहुत डिफरेंट रहने वाली है। आयुर्वेदिक REMEDIES आपने कभी सुनी भी नहीं होंगी ऐसी REMEDIES, क्योंकि अगर रेमेडी की मैं बात करूँ तो बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है मार्केट में, है ना, लेकिन वो REMEDIES वर्क नहीं करती।
साधना दस नहीं है, कम से कम पंद्रह पीडीएफ है, मैंने बढ़ा
आप स्पॉटलाइट से हट गए।
अच्छा चलो गुरु माँ तो बिल्कुल आप लोगों को तो वही तो मैं बोल रही हूँ कि खजाना मिलने वाला है।
दिए हैं और आपको पास।
10 तो गुरु माँ ने मेरे से शेयर किए थे, अब बढ़ा दिए होंगे और 5 कर दिए होंगे आप लोगों के लिए। रुद्राक्ष, जेम स्टोन्स, है ना, किसी भी समस्या का आप लोगों को इस वर्कशॉप में समाधान मिलेगा। और उसके अलावा स्पेशल ब्लेसिंग्स हैं आप लोगों के लिए, जो लोग अभी भी वेबिनार में पे कर रहे हैं हमें, आप लोगों के लिए गुरु माँ की कंसल्टेशन भी कॉम्प्लीमेंट्री रहने वाली है। जैसे आप लोग देख रहे हो कि काफी लोगों को गुरु माँ हेल्प कर रही है, है ना, या फिर बता पा रही हैं कि आपके घर में ये यहाँ रखा होगा, तो ऐसे आप भी जान पाओगे ऐसी कौन सी चीज है जो आपकी लाइफ में हर्डल्स क्रिएट कर रही है। तो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी से ये वर्कशॉप स्टार्ट हो रही है। बहुत ही अच्छा मुहूर्त, बहुत ही अच्छा समय, तृतीया तिथि, और आप लोग अपनी लाइफ की हर समस्या का इसमें समाधान तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन स्पेशल ब्लेसिंग बाय गुरु माँ, सो दैट आप अपनी लाइफ को और बेटर बना पाओ और आप ये जान पाओ कि कैसे इन समस्याओं का समाधान निकालना है, क्योंकि इसके लिए तो आपको आप किसी दशा को भी देखने की जरूरत नहीं है, राइट?
So eight three double seven zero nine one two zero nine पे पेमेंट करना है, सिर्फ two one double zero. Rest of the amount आप टू डेज के बाद पेमेंट कर सकते हैं। ये हमारा वर्कशॉप टू वीक्स का है एंड सारे ऑफर्स, सारे ब्लेसिंग्स आपको बता दिए गए हैं, तो जल्दी ज्वाइन करें एंड ये ब्लेसिंग्स प्राप्त करें, अदरवाइज ये ब्लेसिंग्स आपको नहीं मिल पाएंगे एंड आप इससे बच जाएंगे, जो कि बहुत ही स्पेशल REMEDIES के साथ साथ गुरु माँ जी की तरफ से आपको एक कंसल्टेशन एंड सभी देवता, देवी देवताओं के ऊपर REMEDIES एंड उनके पूजा विधि विधान सब कुछ आपको कॉम्प्लीमेंट्री दिया जा रहा है। राइट मैम, मैम आप स्पॉटलाइट से हट गए हैं।
क्योंकि हाँ, मेरा आज बहुत नेटवर्क इशू है, क्योंकि जब भी हम कोई भी किसी से रेमेडी कराते हैं, सपोज आपने किसी पंडित से कर्म कांड भी करवाया तो वहां पे आपको ग्यारह हजार रुपए देने पड़ेंगे। किसी से कंसल्टेशन लोगे, जैसे मेरे भी ट्वेंटी वन थाउजेंड चार्जेस है कंसल्टेशन के, गुरु माँ के इलेवन थाउजेंड है, इतने में तो आप कोर्स कर लोगे, इतनी सारी REMEDIES जान लोगे। तो पांच सौ से भी ज्यादा REMEDIES की ये एक्सक्लूसिव वर्कशॉप सिर्फ और सिर्फ डिजाइन करी गई है आपके लिए कि आप अपनी हर समस्या का खुद ही समाधान बन पाए, ताकि आपको जरूरत ना पड़े भटकने की इधर उधर। तो ट्वेल्थ ऑफ फेब से ये स्टार्ट हो रही है और दो बैचेस में है, वन पी एम और नाइन पी एम। आप कोई भी बैच ज्वाइन कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर कन्वीनियंस, और recording, P D F, certificate, everything will be provided.
अपना यूट्यूब चैनल का लिंक भेज दो राहुल, बहुत से लोग मांग रहे हैं,
जी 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 गुरु, मैं अभी भेज रहा
वो उसे देखेंगे और शेयर करेंगे। उन्होंने बोला है सब पंद्रह पंद्रह को शेयर करेंगे।
हाँ बिल्कुल, द- तीन दिन से गुरु माँ आप लोगों को REMEDIES दे रही हैं, तो शेयरिंग तो बनती है एज एन energy एक्सचेंज, है ना।
हूँ। राइट
चलिए, अभी किसी को कोर्स से रिलेटेड क्वेरी है तो ले लेते हैं एक बार गुरु माँ।
हाँ, अगर किसी को कोर्स के बारे में कुछ पूछना है तो वो मैसेज लिख के डाल दो बेटा, हम उसके बारे में बता देते हैं, फिर आगे चलते हैं बच्चे।
और किसी को कोर्स कंटेंट का पीडीएफ लेना हो तो आप लोग हमसे ले सकते हो उसी नंबर पे, सर्वे जी ने जो नंबर दिया है, अ, क्योंकि बहुत वास्ट कोर्स कंटेंट है तो आप लोग हमसे ले लेना जिनको भी और इंक्वायरी चाहिए होगी कोर्स की।
राइट? चलिए।
जी मैम।
अच्छा, अब आप सब लोग अपने हैंड डाउन करो, सिर्फ वो लोग अपने हैंड रेज करो जिनको एंजाइटी की प्रॉब्लम है, ठीक है? बाकी लोग हैंड डाउन कर लो जिनको कोई एंजाइटी या मेंटल हेल्थ से रिलेटेड उनकी कोई प्रॉब्लम है, वो लोग अपने हैंड रेज कर लो, बाकी लोग डाउन कर लो, क्योंकि मेंटल हेल्थ भी अच्छी होना बहुत जरूरी है, जिसको हम लोग बहुत सीरियसली नहीं लेते, बट वो बहुत जरूरी हिस्सा है जीवन का, है ना?
राइट।
चलो सरस्वती वाने
जी सरस्वती मैम अनम्यूट कीजिए।
मैंने कहा है मेंटल हेल्थ की बात करी है, बाकी कहा है?
यस
हाँ जी बोलिए बेटा।
यस गुरु माँ नमस्ते। अ, ये है एट्थ स्टैंडर्ड में है।
नमस्ते बेटा।
तो इसको ना अ, ये जब हुई थी तब बहुत अच्छी थी, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी। उसके बाद वो उसका हाइपर एक्टिविटी बहुत होने लगा, उसके बाद उसको कान का मशीन लग गया और अभी वो कंसंट्रेशन नहीं कर पा रही है। और स्कूल में ना छोटी भी चीज हो जाती तो वो झूठ बोलती है। तो ऐसे क्या क्यों हो रहा है वो पता नहीं चल रहा है मुझे, तो थोड़ा मुझे गाइडेंस कर कीजिए।
चलिए मैं आपको एक एंजाइटी स्पेल जार बनाना बताती हूँ।
Thank you ma'am.
आप लोग आइटम लिख लो जिनको भी एंजाइटी प्रॉब्लम है, ये उनके लिए है, ठीक है? आपको क्या करना है, एमेथिस्ट के टम्बल स्टोन एमेथिस्ट के पीसेस लेने हैं, ठीक है? रोज पेटल लेने हैं, जिसको सिनेमन या दालचीनी बोलते हैं वो लेना है, लेवेंडर लीव्स लेनी है, पिंक सॉल्ट के पीसेस, मतलब पिसा नहीं लेना है, टुकड़े, पिंक सॉल्ट के टुकड़े लेने हैं। और एक होता है ना थाइम, थाइम लेना है आपको। और एक लावा होता है जो उसमें निकलता है ना, जब ज्वालामुखी होता है तो लावा सॉल्ट बोलते हैं उसको। अ, अगर वो मिल जाए तो बहुत अच्छा है, उसके टुकड़े। वो नहीं मिले तो आप कच्चा कोयला ले लेना, ठीक है? क्योंकि अ, पता नहीं अवेलेबिलिटी आप लोगों के आसपास हो या नहीं हो, तो इसमें से आप कुछ भी एक ले लेना। और यूकलिप्टस के लीव ले लेना आप, पत्ते यूकलिप्टस, उसके पत्ते लेना।
और इसको एक जार में डालना और डाल के उसका मुंह खोल के उसके अंदर या तो सेज वाली जो आती है ना, सेज वाली घास टाइप होती है, सेज होती है जिसको जला के प्योरिफिकेशन के लिए यूज करते हैं, वो मिल जाए ठीक है, नहीं मिलता तो कोई भी अगरबत्ती ले लीजिएगा, उसको जला के उस जार के अंदर धूप बत्ती या अगरबत्ती से उस जार के अंदर अच्छे से उसकी सुगंध, उसका धुआं, वो energy दे दीजिएगा अफर्मेशन डालते हुए कि ये मैं एक एंजाइटी या अपनी मेंटल उसके लिए बना रही हूँ प्रभु, इसके अंदर वो energy पूरी देना। आपकी भावना काम करती है बेटा, चीज से ज्यादा आपके भाव और भावना काम करती है। ये करना, और जब वो धुआं के साथ ही उसमें आप ढक्कन लगा देना फिर, ओके, उसके अंदर वो धुआं रह जाए, निकलने से पहले ढक्कन लगा देना और फिर ऊपर करके उसके ऊपर, और चाहो तो जिस चीज के लिए बना रहे हो, एक तेज पत्ते के ऊपर या एक व्हाइट कागज के ऊपर, ठीक है, आप पेन से, ग्रीन या ब्लू पेन से जिस चीज के लिए बना रहे हो वो विश भी लिख देना और उस जार में डाल देना, और उसके बाद फिर आप उसका धुआं दे देना प्योरिटी के लिए, और धुएं के समेत ही उसको बंद कर देना। और बंद करके बच्ची जहां सोती है, कोशिश करना ऐसे दो जार बना लो, एक ही जहां सोती है उसके सिराने रखो और दूसरा इसकी स्टडी टेबल पे रखो जहां ये पढ़ती है। और जब आपको टाइम हो, आप माँ हो, आप अनम्यूट करो खुद को बेटा।
जी अनम्यूट कीजिए मैम।
हाँ, तो आप खुद भी उसके ऊपर हाथ रख के अपनी अफर्मेशन दो, और बच्ची भी आपकी समझदार है, उससे भी हाथ रखवा के कि मैं जल्दी ठीक हो जाऊं गॉड, मुझे जो भी मेरी प्रॉब्लम है ठीक हो जाए।
हाँ हाँ।
और personally I am requesting you, बच्चे के सामने उससे रिलेटेड बात आपको नहीं करनी चाहिए, दिस इज रॉन्ग। कभी भी उस प्रॉब्लम को ना उसके सामने बोलना है, ना आपको लोगों से बोलना है, नहीं करना है, ओके। तो आपको ये करना है, और बच्चे को बोलो अपनी टेबल पे उस पर हाथ रख के बोलेगी प्रभु मुझे कुछ भी नहीं है, I am perfectly all right, लेकिन अगर मुझे कुछ भी प्रॉब्लम है तो मैं ठीक हो जाऊं, मैं वैसे बिल्कुल ठीक हूँ। ऑलवेज she will say कि I am perfectly all right, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसको है भी नहीं, आप लोगों ने बोल बोल के कर दिया उसको, वो बिल्कुल ठीक है, उसको बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम बिल्कुल ठीक हो बच्चा, you are perfectly all right, तुम बहुत सुंदर बहुत प्यारी बच्ची हो, गुड गर्ल, है ना।
और स्टडी के लिए ना एक जगह पे मतलब अ, बैठेंगी ना तो अ, मतलब मैंने उसे कहा है कि उत्तरामुख करके बैठा कर ज्यादा अच्छा रहेगा। तो डायरेक्शन थोड़ा उसको आप बता दीजिए ना कि वो कहाँ सोए और कहाँ बैठे।
देखो उसका डायरेक्शन आप ईस्ट की ओर मूव करके बच्चा जितना बैठेगा या पढ़ेगा वो हमेशा, देखिए पूर्व दिशा तो कॉमन भी आप कराओगे ना तो आप उधर कर बिठा लो उसे पढ़ने के लिए, है ना।
ओके। ओके।
तो ऑल द बेस्ट है, बच्चा ठीक है, है ना। और इसको काले कपड़े मत पहनाओ।
ओके। काले कपड़े नको।
कितने, कितने काले कपड़े हैं?
हाँ दो तीन है, ज्यादा नहीं।
हटा दो, हटा दो, हटा दो।
ओके। ओके।
चलो ऑल द बेस्ट बेटा।
गुरुमा।
जी गुरुमा। सो जैसे कि आप देख रहे हैं ये सारे REMEDIES एंड इतना सारा explanation each and every step, अगर आपको हमारे इस मास्टर क्लास में इतना कुछ मिल रहा है तो जानिए कोर्सेस में कितना आपको REMEDIES का भरमार मिलेगा। और पूरा एक यूँ कहिए ये हमारा पीएचडी लेवल का कोर्स है, रेमेडी का ये सबसे बड़ा कोर्स आपके लिए प्लेटफॉर्म की ओर से आपको एक गिफ्ट, एक ब्लेसिंग्स दिया जा रहा है। जी गुरुमा।
देखिए सबको होता है ना कि ये किसी ने कुछ कर तो नहीं दिया या नजर तो नहीं लग गई। इसके ऊपर मैं आप लोगों को, आपको अगर अपने मकान के लिए ऐसा लग रहा है, आपको अपने बिजनेस के लिए लग रहा है, आपको अपनी संतान के लिए लग रहा है, कई बार क्या होता है कि, अ, हमारे बच्चे बहुत अच्छे होते हैं और अच्छे सेटल हैं, आपके साथ अच्छे रिलेशन है, उन रिलेशनशिप को भी नजर लगती है। हस्बैंड वाइफ हेल्दी है, बहुत अच्छा उनका रिलेशनशिप है, वो जिनके घर में क्लेश है या जिनको परेशानी है, आपको अंदाजा भी नहीं लगता कि आपके उन चीजों को भी नजर लगती है। तो आपका जो कोर्स कंटेंट आपको मिल रहा है ना, इसमें आधा भी नहीं हम दिखा रहे जो आपको हम देने जा रहे हैं, क्योंकि कितना लिखेंगे कि हम आपको क्या-क्या देने वाले हैं। तो, अ, आपका किस किस चीज के ऊपर आपकी नजर अगर आपको फील होती है, तो क्या मकान का, क्या रिलेशनशिप, क्या बच्चे, क्या उनकी स्टडी, क्या कैरियर, उनके भी सब चीज के लिए अगर आपको ऐसा लगता है तो कैसे, क्या उपाय करो आप कि कैसे आपको अगर नजर की फीलिंग है तो वो भी कैसे करो, उसका अलग पीडीएफ मैंने बनाया है जो इतना मोटा पीडीएफ होगा कम से कम, एक एक चीज की इतनी REMEDIES है कि मैं चाहती हूँ कि देखो बेटा आप लोगों को इतना, अ, इस एक कोर्स में मिल जाए कि आप शायद दोबारा कोई रेमेडी कोर्स करने का जल्दी सोचो भी नहीं।
राइट।
मैं आपको इतना देना चाहती हूँ। और अगर कोई मेरे पुराने बच्चे यहाँ बैठे हैं तो वो उनका हैंड रेज करवा लो एक बार, वो ये बताएँगे कि मैं से जब वो पढ़ते हैं तो कोर्स से अलग मैं उन्हें कितना पढ़ाती हूँ जो कोर्स में होता भी नहीं। तो अगर मेरे कोई स्टूडेंट यहाँ पर है तो हैंड रेज करो या लिख के डालो।
जी।
मेरा कोई स्टूडेंट यहाँ है तो
राइट, सो एनी कोई भी स्टूडेंट है तो जरूर हैंड रेज करें, वीडियो ऑन करें।
हैंड रेज करें या चैट बॉक्स में लिख के डालो।
बिल्कुल, क्योंकि REMEDIES का पता भी होना चाहिए कि कौन से टाइम पे रेमेडी करनी है, कितने दिनों के लिए करनी है, कौन से माहौल
मैम आप म्यूट हो गए। राइट
है ना। ये हमारा वन ईयर में एक ही बार आता है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये वर्कशॉप दोबारा आएगी, तो नेक्स्ट टाइम आपको रिकॉर्डिंग से ही पढ़ना पड़ेगा। तो I think all दो एवरीवन शुड ज्वाइन, क्योंकि REMEDIES तो हम सभी को चाहिए होता है ना, और REMEDIES का तो भंडार रहने वाला है कोर्स में।
संजय डे को अनम्यूट करो।
जी गुरु मैम। जी संजय सर अनम्यूट कीजिए।
मुझे तो संजय दिख ही नहीं रहा, उसका मैंने बस वो पढ़ा है।
जी जी सर।
जी नमस्ते गुरुमा, how are you? You okay?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ संजय, तुम कहाँ हो? मुझे अब भी नहीं दिखे बेटा। <laughs> दोबारा वो देखा मैंने बस।
जी।
आ, इनको पिन करो, संजय को पिन करो राहुल, या
हाँ, वेरी।
जी गुरु मैम, एक्चुअली पिन नहीं हो पा रहे हैं।
मुझे ही करना होगा? अच्छा मैं करती हूँ, मैं संजय को ढूंढू। संजय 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 कहाँ गया संजय? एक संजय और दिखा, संजय डे नहीं दिख रहा मुझे।
हाँ
संजय तुमने कैमरा ऑन कर रखा है बेटा?
जी।
ओके
हैंड रेज कर लिया।
कर लिया कर लिया, दिख गया दिख गया दिख गया। सबसे पहले लव यू बेटा, तुम मुझे बहुत प्यारे लगते हो।
Thank, thank you, thank you.
<laughs> Love you love you love you. ये मेरा बहुत प्यारा बच्चा है और he is a good human being, ये बहुत अच्छा इंसान है। हाँ बेटा,
जी, no, no, you give, no, you give a lot of material, lot of study, got a lot of, uh, over the top, uh, more than the course contents.
मैं तुम्हारा कंट्री भूल गई, तुम किस कंट्री से हो बेटा? इस समय कहाँ हो?
इंग्लैंड में हूँ, इन लंदन।
इंग्लैंड में हो।
हाँ जी, जी, जी।
हाँ तो ये मेरा आई थिंक कई सब्जेक्ट्स का स्टूडेंट संजय रहा है और he is a very good human being, एक अच्छा इंसान। तो लव यू बेटा। तो तुमको अगर लगता है कि कुछ एक्सप्लेन करो,
Thank you. हाँ, मैं बोलता हूँ ना, आ, आप, you give more than the course content, बहुत देती है आप, आप और Sadhana ma'am, very good, uh, platform. I been with you all for a long time, इसलिए मैं बोल रहा हूँ।
चलो थैंक यू बेटा, थैंक यू।
जी, थैंक यू।
और अच्छे
संजय जी हमारे सारे कोर्सेज करते हैं। <laughs>
जी जी।
नहीं, मैं इसको हमेशा कहती हूँ love you Sanjay, love you Sanjay. पूर्व सब सोचते होंगे कि इसको ज्यादा प्यार करती हैं, है ना? <laughs>
Thank you, thank you, नमस्ते, थैंक यू सो मच।
Right sir, thank you sir, thank you very much for your valuable comments.
नहीं, खुश रहो बेटा, God bless, God bless बेटा, खूब खुश रहो।
जी गुरु मैम। सो
तो अब वैसे क्या टाइम हो गया राहुल?
नाइन फिफ्टी गुरु।
चलो एक किसी को और लेते हैं, फिर हम आ, उसके बाद हम बात बताएंगे और फिर हम मास्टर एक को लेने के बाद तुम एक बार कोर्स कंटेंट दिखा देना, फिर मैं बात बताऊंगी और एक मैरिज की रेमेडी दूंगी।
जी जी
ओके, तो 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 बीना जी को ले लो।
जी
हाँ जी बीना जी, अनम्यूट करिए।
जी बीना मैम अनम्यूट कीजिए।
यस बीना जी, खुश रहिए।
प्रणाम गुरुमा। प्रणाम मैम। बहुत सारी दिक्कतें हैं। अ, पाँच साल से घर में इनकम नहीं है। अ, घर में बहुत क्ले कलेश हो रहा है। मेरे पापा की भी अचानक अ,
क्या हेल्थ केयर, रिलेशन, मनी सबका दिक्कत है, एचआरसीएम जिसको हम बोलते हैं, है ना? वो इसीलिए मैंने आपको अनम्यूट किया कि आपको पहले एक बार दिखी, फिर आप, मैं नहीं ढूंढ पाती हूँ, फिर जैसे ही दिखी मैंने कहा इनको अनम्यूट कर लो। तो मैं आपकी प्रॉब्लम बिना आपके बोले समझ रही हूँ, जो जो प्रॉब्लम है आपके यहाँ, है ना?
जी जी।
अच्छा, आपके यहाँ कोई चीज, कोई काटने वाली चीज इस शेप की है, थोड़ी तिरछी टेढ़ी ऐसी कोई चीज शार्प ऐसे शेप,
अम, जहाँ तक ध्यान जाता है नहीं है, बट फिर भी मैं देख लूंगी।
जैसे दरात होती है।
हाँ वो अ, अ, खोपरा वो करने की है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली दरात है ना?
हाँ जी। जी।
वो आपके यहाँ कोई ऐसा भी है जो आप यूज नहीं कर रहे हो?
अ, बहुत रेयरली अभी मम्मी करती है, बट वंस इन अ वे करती है, ज्यादा नहीं।
हाँ, तो देखिए आपके यहाँ वो दिख रहा है, आप उसको बाहर निकाल के रख लो। उसको जो आपकी किचन की शेल्फ है, स्लैब है, उस पर रख लो।
अच्छा।
रोज में उसको दो चार दिन में एक बार साफ कर लिया करो, क्योंकि वो शेप मुझे दिखी।
ठीक है।
अब मुझे नहीं पता था आपके यहाँ खोपरा या क्या यूज होता है, बट इस टाइप की कोई चीज मुझे दिखी, दराज शेप।
हाँ।
अब वो चूंकि अंदर है तो एग्जैक्ट हल्का देख पा रही हूँ, तो आप उसको हाँ निकाल के रख, नहीं नहीं आप रख लो, बट बाहर रख लो उसको, और उसको रोज साफ करवा लो, साफ करवाते रहो, है ना?
निकाल निकाल दे मैम। निकाल। जी।
ठीक है, खोपरा निकालने आप बनाते हो, करो, आ, तो वो आप कर लो, क्योंकि वो उसके ऊपर मिट्टी विट्टी भी जमी हुई है, वो आपने यू आ, मतलब थोड़ा सा ऐसी पोजीशन में है।
एंड
और वो अब मैं बहुत चीजें बस आधा बता के छोड़ देती हूँ कि उसका क्या साइड इफेक्ट आपके यहाँ आ रहा है।
जी।
तो चलिए, तो देखो आपको मैंने अभी तक जो भी कोर्स में दिए हैं अभी, स्पेल जार दिए हैं या remedies दी हैं, पोटली दी हैं, ये सब कुछ उपाय ऐसे थे जैसे जो मैंने सबसे पहली रेमेडी दी थी जिसमें दो पोटली बनवाई थी। एक पोटली बनवाई थी ग्रीन कलर के, उसमें सब डाले डाल के, और एक भैरव जी पे चढ़ाने को, एक गणेश जी की। वो रेमेडी आपकी हेल्थ वेल्थ और कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है सबके लिए है। आप जो भी चीज का अफर्मेशन उसमें डाल के उस रेमेडी को करोगे, पोटली आपको एक ही बार चलानी चढ़ानी है अगर आप पहले से हो बस, लेकिन मंदिर उसके बाद आपको आठ बार आपको उस मंदिर में जाके दर्शन करने भैरव जी के, और भैरव जी पे जाके प्रार्थना करनी। ओके?
जिस दिन पोटली चढ़ाएंगे उसको डे वन मानेंगे ना गुरुमा?
हाँ, उसके बाद आठ बार और करना।
उसके बाद आठ और गुरुमा बहुत क्ले कलेश, माने हम खाना तक नहीं बना पाते, जैसे ही अ, खाना बनाने जाते बहुत ज्यादा झगड़ा होता तो फिर खाना वैसे
मैं मैं आपका सब, मैं, बेटा मैं सब देख पा रही हूँ, मैं सब देख पा रही हूँ।
हाँ रोज जल जाता है बहुत कुछ।
मैंने कहा ना मैं सब देख पा रही हूँ। अच्छा एक चीज पूछूं, आपके यहाँ पर आपने कोकोनट की बात करी, नारियल की मिठाई किसके घर से आई थी आपके यहाँ, ये बताओ।
जी। जी। ध्यान में तो नहीं है।
आपके यहाँ पर तब से ये सब शुरू हुआ है, एक नारियल की मिठाई आपके घर में आई और उस मिठाई के साथ निगेटिविटी या निगेटिव एनर्जीज थी, वो आप लोगों ने खाई है, उसके बाद से आपके घर में ये चीजें शुरू हुई हैं। आप अपनी मेमोरी पर जोर डालोगे ना तो आपको याद भी आएगा कि आपके घर में नारियल की बनी हुई लड्डू और बर्फी शेप की मिठाई आई है। उसके बाद से आपके घर की सिचुएशन बैड से वर्स्ट की ओर गई है।
हाँ माने सब खत्म हो गया है मैम।
हाँ, तो अब ठीक है, जो हो गया उसका आप कुछ नहीं कर सकते हो। अ, अ, देखो उन remedies को
अभी भी अमावस्या एंड पूर्णिमा पे बहुत जैसे बहुत अटैक्स।
आप, आप एक काम करो, देखो निगेटिव एनर्जीज आपके घर है, है मतलब है, और ठीक ठाक से है।
जी जी।
एक तो सारे फैमिली मेंबर अगर आप लोग बात मानोगे तो हफ्ते में तीन दिन कॉफी से और चार दिन नमक से नहाना शुरू कर दो। दो दो चम्मच कॉफी डाल के चौथाई बाल्टी में मलमल के नहाओ, जैसे मैल छुड़ाते हैं ऐसे ऐसे ना, ऐसे ऐसे पूरा, और फिर नॉर्मल नहा लो जैसे नहाते हो।
जी। जी।
तो तीन बार हफ्ते में आपको कॉफी से नहाना है और चार बार आपको नमक से नहाना है। नमक में आपको जो डेली वाला नमक आता है ना, देशी नमक होता था पहले, सेंधा नमक नहीं, जो पहले होता था ना देशी नमक, सॉफ्टनर्स में डालते हैं, सॉफ्ट वाटर सॉफ्टनर वगैरह में डालता है, एग्जैक्टली वो नमक को आप थोड़ा सा कूट के उस नमक को आप यूज करेंगे, समुद्री नमक।
जी। नहीं नहीं। हाँ को क्रिस्टल वाला। जी जी।
ओके, और आप चार दिन नहाओगे नमक से, और उसी तरह चौथाई बाल्टी पानी में नमक डालिए और मल के खूब नहाइए जैसे मैल छुड़ा रहे हैं, और फिर नॉर्मल नहा लीजिए। आप पूरी फैमिली करना शुरू कर दो, आपको रिलीफ मिलेगा। और जो कुछ मैंने आपको REMEDIES बताई हैं उनमें से कुछ भी करो आप।
सर मैं जी जी, अब तो मम्मा और मैं ही है घर तो पूरा।
मैं समझ रही हूँ आपके सब कुछ दिख रहा है, मैं ज्यादा नहीं पूछ रही, पब्लिक प्लेटफॉर्म में आप भी समझ रहे हो कि मैं ज्यादा नहीं कर रही बात।
जी जी हाँ, और मैं भी इसलिए।
हाँ हाँ बेटा, लेकिन आप करो। और जो REMEDIES मैंने बताई, और एक बात अभी बताऊंगी, अब बताऊंगी, कोर्स कंटेंट ही शेयर कर दे, तो उस बात को सब लोग करो, वो सब चीज के लिए है। आपके हेल्थ ठीक करेगा, वेल्थ ठीक करेगा, रिलेशंस ठीक करेगा, आपकी मेंटल पोजीशन सब कुछ ठीक करेगा। वो मैं आपको बताऊंगी एंड में। एक बार राहुल कोर्स का बता दो, फिर हम बात बताएंगे, फिर क्लास खत्म करेंगे।
जी गुरु। Right, so here are the our course content. जैसे कि आप देख पा रहे हैं, समस्या एंड समाधान, solutions to all your problems without kundli और without having any knowledge about any occult science modalities. आपको पूरा का पूरा जानकारी दिया जाएगा। ये हमारा रेमेडी का पीएचडी लेवल का कोर्स है, सबसे बड़ा और सबसे बेहतर। टू वीक्स का ये कोर्स है, starting from twelfth February. Two batches are there, one P M and nine P M, both are live on Zoom. Recording, PDF, e certificate सब कुछ आपको मिलेगा। एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बना हुआ है जिसमें आपको ऐड कर दिया जाएगा एंड आपको टू वन डबल जीरो पे करके सीट रिजर्व करना है, ताकि तभी आपको डबल नाइन डबल सेवन में ये स्पेशल ब्लेसिंग्स मिलेगा। और गुरु माँ जी की तरफ से स्पेशल कंसल्टेशन भी, स्पेल जार REMEDIES भी दिए जाएंगे एंड देवी देवताओं के ऊपर स्पेशल REMEDIES भी आपको कॉम्प्लीमेंट्री दिया जाएगा। जी गुरु माँ
इनको वो भी पेमेंट के वो भी बता दो।
जी।
और सबको जितना आपको इसमें दिखाया जा रहा है इससे बहुत ज्यादा पढ़ाया जा रहा है।
राइट, सो एक बार पोस्टर भी मैं शेयर कर देता हूँ, जैसे आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं, eight three double seven zero nine one two zero nine पे आपको पेमेंट करना है। चैट बॉक्स में ऑलरेडी डिटेल्स शेयर कर दिए गए हैं। अभी पेमेंट करें two one double zero, rest of the amount after two days आप पेमेंट कर सकते हैं। और अभी आपको टू वन डबल जीरो पे करके आपका पूरा नाम, मोबाइल नंबर एंड पेमेंट का स्क्रीनशॉट शेयर करना है फॉर कंफर्मेशन। आपको इसी ऑफर एंड सारे ब्लेसिंग्स अवेल करा दिए जाएंगे, लेकिन आफ्टर द वेबिनार ये ऑफर, ये ब्लेसिंग्स आपको नहीं मिल पाएगा। स्पेल जार वर्कशॉप कॉम्प्लीमेंट्री, गुरु माँ जी की तरफ से कंसल्टेशन, देवी देवताओं के ऊपर स्पेशल REMEDIES, विधि विधान, ये सारे कॉम्प्लीमेंट्री ऑफर्स आपको नहीं मिल पाएंगे। सो काइंडली अभी पेमेंट करें, सीट रिजर्व करें।
राइट जी गुरु मैम।
चलिए, तो अब मैं आप लोगों को एक जो बात बता रही थी कि बात आपको लेना है नहाने का, आपको क्या लेना है, आ, एक मुट्ठी चावल, एक मिट्टी की हांडी लेनी है पहले, ठीक है, या कलश ले लीजिए मिट्टी का और उसके ऊपर का ढक्कन भी मिट्टी का। उसके अंदर आपको एक मुट्ठी चावल, एक मुट्ठी सरसों, ठीक है, एक मुट्ठी नागरमोथा, एक मुट्ठी सूखा आंवला, और जो दूर्वा घास होती है, जो मैंने आपको बताया कि लंबी वाली देशी घास मिल जाए तो बहुत अच्छा है, जो देशी घास होती है वो मिल जाए तो बहुत अच्छा। उसके 21 टुकड़े, दूर्वा घास के 21 टुकड़े, मतलब डंडियां उसकी इतनी बड़ी बड़ी 21, ठीक है। तुलसी के 21 पत्ते, और बेलपत्र, मतलब पूरे जो तीन का जुड़ा हुआ एक बेलपत्र होता है ना, तीन हिस्से जोड़ के एक बेलपत्र बनता है, तो ऐसा पूरा साबुत बेलपत्र आपको 21 पीस बेलपत्र लेना है, और दो हल्दी की गांठ, इसको उस मिट्टी के हांडी में या कलश में डाल दीजिए और साफ पानी उसमें भर दीजिए। और आप किसी भी दिन से इस स्नान को शुरू कर सकते हैं, तो आप इतवार को रात में भर के रख दीजिए, सोमवार से शुरू कर दीजिए। सुबह उसमें से आपको थोड़ा सा उसके मुंह पे कपड़ा बांध दीजिए ताकि वो सरसों और वो उसमें से निकल के ना आए, और मिट्टी के उससे ढक दीजिए। थोड़ा सा उसके अंदर से एक लोटा पानी आपको निकालना है और अपनी बाल्टी में मिला लेना है, ठीक है। या तो आप साबुन वाबुन से पहले नहा लीजिए, फिर एक लोटा पानी निकाल के बाल्टी के पानी में मिला लीजिए और उससे लास्ट नहा लीजिए आप, ठीक है। और एक लोटा पानी वापस उसके अंदर आप डाल दीजिए ताकि वो भरा रहे। इस तरह एक हफ्ते तक आप इस सामग्री को यूज करेंगे। एक हफ्ते बाद फिर उसमें फंगस ना लग जाए, और हिला लीजिए दिन में कई बार, ठीक है। और एक हफ्ते बाद उस सारी सामग्री को फेंक देंगे, दूसरी यही सारी सामग्री दोबारा डालेंगे और इसी तरह जल भर के आपको इस स्नान को कंटिन्यूअसली करते रहना है। ये आपकी सारे बुरे ग्रहों का ठीक कर देगा, आपकी हेल्थ की, वेल्थ की, आपकी मेंटल प्रॉब्लम, आपकी शादी की प्रॉब्लम, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जिसमें ये लाभ नहीं देगा। पूरे आपके नवग्रह में कोई ग्रह भी खराब है तो उसको भी ये ठीक कर देगा।
है ना। इतवार को आप भिगा के रख दो इसको, रात भर भीगा रहेगा, सुबह से नहाना शुरू कर दो। ये आप नहाओ और एक हफ्ते बाद सामग्री फेंक दो बाहर, पीपल के किसी भी पेड़ में डाल दो, पूजा के वृक्ष में मत डालना। कोई भी पेड़ जो नॉर्मल पेड़ होते हैं उनमें इनको निकाल के डाल देना, या आपके घर के गमले उनमें डाल देना, बट उनमें फिर वो पेड़ उगाएंगे। सरसों है वो थोड़े दिन में पेड़ उग के उसमें खड़े हो जाएंगे, तो बाहर के पेड़ों में डाल दो, घर के बाहर। ओके, तो ये रेमेडी करो, ये रामबाण रेमेडी है। और अब मैं आप लोगों को एक शादी का भी चलिए स्नान ही बताती हूँ। जिन लड़के या लड़कियों की शादी नहीं हो रही, शादी में दिक्कत आ रही है, है ना, वो क्या करेंगे, आपको पलाश की लकड़ी का टुकड़ा लेना है। मिल जाता है आपको पूजा की दुकानों पे, पलाश की लकड़ी भी मिल जाएगी। जो बड़ी पूजा की दुकानें हैं वहां हर तरह की समिधा अवेलेबल होती है, क्योंकि जो बड़े यज्ञ और हवन होते हैं उनमें ये सब लकड़ियां लगती हैं, ठीक है। तो पूजा की दुकान पे आपको पलाश की लकड़ी मिल जाएगी। नहीं, पलाश का पेड़ लगा है होते हैं, मिल जाते हैं, तो आप किसी नर्सरी में पलाश पूछ लो, ले आओ, उससे एक लकड़ी तोड़ लाओ, <coughs> ठीक है। तो पलाश की लकड़ी लेनी है, पांच से सात बेल पत्र लेने हैं, लिख लीजिए, और एक कमल का फूल लेना है। इसको आपको, ठीक है, सब एक एक मुट्ठी है जो सामान है, बाकी चीजें जो हैं वो हमने बता दी गिनती। आपको एक कमल का फूल और इसको पानी में नहाने की बाल्टी में नहाने के दस मिनट पहले डाल दो इन चीजों को, और दस मिनट बाद फिर इनको निकाल के एक प्लेट में रख दो, बाथरूम में या कटोरे में, ठीक है। सरसों आप पीली या काली कोई भी ले लो, वैसे काली सरसों लेते हैं इसमें, है ना। तो आपको नहाने के उसमें आप डाल के फिर बाद में निकाल के रख दो, तो ये चीज आपकी कम से कम तीन दिन के स्नान में काम आ जाएगी। फिर लकड़ी ले लो एक पलाश की, फिर आप उसमें पांच सात बेलपत्र ले लो, फिर एक कमल का फूल ले लो। आप मैक्सिमम एक हफ्ते तक इस चीज को यूज कर सकते हो। निकाल के रख दो, फिर डाल लो पानी में पांच सात मिनट पहले नहा लो, नहाने से पहले निकाल के रख दो, ठीक है। इस पानी से रोज नहाओ अफर्मेशन के साथ कि प्रभु मेरा जो विवाह में अड़चन या बाधाएं आ रही हैं इनको दूर करो। आप देखोगे कि आ, वैसे अगर आप चालीस दिन तक इस स्नान को कर लेते हो तो आप मान लो कि चालीस दिन के बाद या उसके अंदर आपका कहीं ना कहीं संजोग खुल जाएंगे, लड़का लड़की किसी का भी हो। जो इंडिया के बाहर रहते हैं उनको भी ये लकड़ी मिल जाती है, ठीक है। आप यहाँ से मंगा लो, कमल का फूल तो आराम से मिल जाता है, है ना। और अगर कमल का फूल नहीं मिल रहा तो आप आ, कमल गट्टे यूज कर लो, जो फॉरेन में लोग रहते हैं, आप कमल गट्टे डाल लो, कुछ भिगो दो पानी में, कमल गट्टे डाल लो। वैसे कमल का फूल तो सब जगह मिल जाता है।
राइट,
तो आप लोगों को मैंने ये शादी और हर चीज के लिए दोनों स्नान बता दिए, तो ऑल द बेस्ट है आप लोगों को।
राइट गुरुमा। सो आज एक स्पेशल हमारा रेमेडी का क्लास ही हो गया गुरुमा। जितने REMEDIES आज आपने शेयर किए हैं वो आप पेड क्लाइंट्स को देते हैं और काफी प्राचीन विधाएँ और REMEDIES हैं जो आज आपको मिले। तो जैसे कहा गया था गुरुमा जी की तरफ से आपको, आ, गोमाता को केले खिलाने हैं और साथ ही साथ वीडियो भी कम से कम 15 लोगों को शेयर करने हैं। जैसे ही ये वीडियो अपलोड होगा आपकी रिक्वेस्ट पर वीडियो अपलोड किया जा रहा है। एंड जितना भी थैंक यू एंड ग्रेटिट्यूड कहा जाए गुरुमा जी को बहुत ही कम है, क्योंकि जो समय आपको दे रहे हैं, जैसे कंसल्टेशन चार्जेस ग्यारह हजार रुपए हैं और उसके साथ जो मूल्यवान उनके अनुभव आपके साथ साझा कर रहे हैं, जरूर उनका मान रखें और लोगों के साथ शेयर करें, खुद करें और अपना फीडबैक भी जरूर शेयर करें। Thank you very much everyone joining. And जो जो स्टूडेंट्स अभी पेमेंट करके मेंशन कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे, उनसे अनुरोध है कि उसी नंबर पे डिटेल शेयर करें। और thank you very much everyone for joining in our special remedy workshop. Welcome to sairamkreations. सारे स्टूडेंट्स की ओर से बहुत सारा धन्यवाद, ग्रेटिट्यूड कहेंगे रिस्पेक्टेड गुरुमा जी का, जो है vedic astrologer, Gomti chakra remedies expert, pendulum dowsing expert, काफी सारे प्राचीन विधाओं के expert. Thank you Guruma, lots of gratitude for sharing your valuable knowledge, time and guiding us. And धन्यवाद करना चाहेंगे the very renowned astrologist, numerologist, vastu consultant and multi modality remedies expert respected sadhangulati ma'am ji का, जिनके प्रयास से हम गुरुमा जी के तरफ से आशीर्वाद पा रहे हैं और ये जो प्राचीन विधाएँ जो लुप्त हो चुकी हैं उन्हें सीखने का हमें मौका भी मिल रहा है, अवसर भी मिल रहा है। Om Sai Ram to you all, Om Sai Ram Guruma and Om Sai Ram Sadhana ma'am. Thank you very much everyone.